नमस्कार, सीक्रिट मिस्ट्रीज में आपका सुवागत है हमारी चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकोन को जरूर दबाए ताकि हमारी नही आने वाली वीडियोस को आप सबसे पहले देख सकें हनुमान चालीसा में चालीस दो है क्यों है? ये हमारे जीवन में क्या एहमियत रखते हैं? चालीस चौपाईया हमारे जीवन की संपूर्णता का प्रतीक है इनकी संख्या चालीस इसलिए निर्धारित की गई है क्योंकि मनुष्य जीवन 24 तत्वों से निर्मित है और संपूर्ण जीवन काल में इसके लिए कुल 16 संसकार निर्धारित किये गए है इन दोनों का योग 40 होता है इन 24 तत्वों में 5 ज्यानेंद्रिया, 5 करमेंद्रिया, 5 महाभूत, 5 तनमात्रा और 4 अंतकरन शामिल है भगवान की इन स्तुतियों में हम उन्हें इन तत्वों और संसकारों का बखान तो करते ही है साथ ही 40 स्तुति से जीवन में हुए दोशों की शमायाचना भी करते हैं इन 40 चौपाईयों में 16 संसकार एवर 24 तत्वों का भी समावेश होता है जिसकी वजह से जीवन की उत्पत्ति है तुलसीदास दौरा रामचरित मानस के बाद लिखी गई सबसे जदा लोग्प्रिय रचनाओं में श्री हनुमान चालीसा एक है श्री हनुमान भक्त के लिए हनुमान चालीसा का पाट असंख्य लोकश्राधा और भक्ती से तमान, सुक्ष, वभाग्य वब सिध्धी की कामना से करते हैं। दरसल हनुमान चालीसा के दोहो और चौपाईयों के सरल शब्दों में गहरे अर्थ चिपे हैं। तुलसीदास जी ने हनुमान चालीसा की चौपाईयों के जरिये जीवन को साधने या यूँ कहें तो व्यवस्तित करने की समझ वद दिशा संसार के लिए उजागर की है। जिस तरह श्री हनुमान ही गोश्वामी के मार्ग दर्शन बने। उसी तरह हनुमान चालीसा सभी के लिए जीने और कर्म की रा दिखाने वाली है। खास तोर पर जबकि आज के युग में हर खशेत्र और विशय में प्रबंदन की बड़ी एहमियत है। ऐसे में हनुमान चालीसा की हर पंक्ती ही जीवन प्रबंदन के एहम सूत्र सिखाती है। दरसल सांसारिक जीवन में श्री हनुमान विश्वास का दूसरा नाम है। जय श्री राम, जय हनुमान। तो उमीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई और प्लीज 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 इस वीडियो को आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजेगा ताकि आने वाली नई वीडियो को भी आप इंजय कर पाए। तैंक यू बेरी मच, गुडबाइ।